नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Ravi study I Q GK पर। आज मैं आपके लिए भारत के सभी 28 राज्य और जितने भी केंद्र शासित प्रदेश हैं उनके mukhymntri ka naam इस वीडियो में लेकर आया हूं। फ्रेंड्स, मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सिलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी exam की तैयारी कर रहे हो फ्रेंड्स, ये टॉपिक आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। और फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूँ कि sabhi rajyo k mukhyamantri के साथ मैं आपको वो राज्य मैप में भी बताने वाला हूँ और साथ में उस राज्य की राजधानी भी बताने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, पूरा वीडियो आप जरूर देखना, आपको इस वीडियो से बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए पेमा खांडू। पेमा खांडू जो है फ्रेंड्स, ये अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके exam के लिए। और फ्रेंड्स, आपको ये पता होना चाहिए कि जो अरुणाचल प्रदेश है इसकी राजधानी है ईटानगर। यहाँ पे लिख देता हूँ, ईटानगर जो है ये अरुणाचल प्रदेश की राजधानी है। और अरुणाचल प्रदेश मैप में कहाँ पर है वो आपके स्क्रीन पे शो हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ओडिशा के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? सही आंसर इसका ऑप्शन बी नवीन पटनायक। नवीन पटनायक जो है फ्रेंड्स, ये ओडिशा के मुख्यमंत्री हैं, ये आपने याद रखना है और exam में पूछा गया क्वेश्चन है। और फ्रेंड्स, आपको ये पता होना चाहिए कि जो ओडिशा राज्य है इसकी जो फ्रेंड्स राजधानी है वो है भुवनेश्वर, ये भी आपने याद रखना है। और उड़ीसा की जो लोकेशन है मैप में फ्रेंड्स, वो आपकी स्क्रीन पे शो हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? सही आंसर इसका option A Y S Jaganmohan Reddy. Y S Jaganmohan Reddy जो है फ्रेंड्स, ये आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री का नाम है। और फ्रेंड्स, आपको ये भी पता होना चाहिए कि जो आंध्र प्रदेश राज्य है भारत का, इसकी तीन राजधानियां हैं। आपसे exam में पूछा जाता है कि भारत का वह कौन सा राज्य है जिसकी तीन राजधानियां हैं, आपका आंसर होगा आंध्र प्रदेश। और फ्रेंड्स, मैं आपको तीन राजधानियों का नाम बता देता हूँ। एक राजधानी है आंध्र प्रदेश की अमरावती, दूसरी है विशाखापट्टनम और तीसरा है कुरनूल। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? सही आंसर इसका ऑप्शन बी जयराम ठाकुर। जयराम ठाकुर जो है फ्रेंड्स, ये हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं। फ्रेंड्स, आपको ये पता होना चाहिए कि हिमाचल प्रदेश की दो राजधानी है, ठीक है। एक है शिमला, यहाँ पे लिख देता हूँ, और दूसरा है फ्रेंड्स धर्मशाला। और हिमाचल प्रदेश की जो फ्रेंड्स लोकेशन है मैप के ऊपर, वो आपको सामने शो हो रही है। फ्रेंड्स, जिस तरीके से मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, ये सबसे बेस्ट तरीका होता है किसी भी चीज़ को पढ़ने का और समझने का। नेक्स्ट क्वेश्चन, मिजोरम के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए जोरमथंगा। जोरमथंगा जो है फ्रेंड्स, ये मिजोरम के मुख्यमंत्री का नाम है। और फ्रेंड्स, यहाँ पे बात हुई है मिजोरम की, मिजोरम की राजधानी है आइजोल, ये भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरियाणा के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? सही आंसर है इसका ऑप्शन बी मनोहर लाल खट्टर। मनोहर लाल खट्टर जो है फ्रेंड्स, ये हरियाणा राज्य के मुख्यमंत्री का नाम है। और फ्रेंड्स, हरियाणा जो है इसकी राजधानी है चंडीगढ़, ये भी आपने याद रखना है। चंडीगढ़ जो है हरियाणा की राजधानी है और लोकेशन आपके सामने मैप पे शो हो रहा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? सही आंसर इसका ऑप्शन बी शिवराज सिंह चौहान। शिवराज सिंह चौहान जो है फ्रेंड्स ये मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री का नाम है। और फ्रेंड्स आपको ये पता होना चाहिए कि जो मध्य प्रदेश है इसकी राजधानी है भोपाल। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, असम के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? सही आंसर है इसका ऑप्शन सी सर्बानंद सोनोवाल। सर्बानंद सोनोवाल जो है ये असम के मुख्यमंत्री हैं। और फ्रेंड्स असम की राजधानी है दिसपुर, ये भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मणिपुर के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? फ्रेंड देखो मणिपुर की जो लोकेशन है मैप के ऊपर, बच्चे बड़े कंफ्यूज रहते हैं, ठीक है, तो इसकी लोकेशन मैं आपको मैप पे शो कर रहा हूँ। और यहाँ के जो फ्रेंड्स मुख्यमंत्री हैं इनका नाम है एन बीरेन सिंह, यानी कि सही आंसर क्या हुआ? Option A N Biren Singh जो है ये मणिपुर राज्य के मुख्यमंत्री हैं। और फ्रेंड्स हम बात करते हैं मणिपुर की राजधानी की। मणिपुर की राजधानी है फ्रेंड्स इम्फाल, यहाँ पे लिख देता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? सही आंसर इसका ऑप्शन बी भूपेश बघेल। भूपेश बघेल जो है फ्रेंड्स ये छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री का नाम है। और फ्रेंड्स यहाँ पे बात हुई है छत्तीसगढ़ की। फ्रेंड्स अगर हम बात करें छत्तीसगढ़ की जो राजधानी है वो फ्रेंड्स वो है नया रायपुर, ये भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, उत्तराखंड के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? सही आंसर इसका ऑप्शन सी त्रिवेंद्र सिंह रावत। त्रिवेंद्र सिंह रावत जो है फ्रेंड्स ये उत्तराखंड राज्य के मुख्यमंत्री हैं, ये आपने याद रखना है। और उत्तराखंड की जो फ्रेंड्स राजधानी है वो है देहरादून, यहाँ पे लिख देता हूँ देहरादून राजधानी है उत्तराखंड की, और लोकेशन आपके सामने मैप पे शो हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, त्रिपुरा के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? सही आंसर इसका ऑप्शन बी बिप्लब कुमार देव। विप्लव कुमार देव जो है फ्रेंड्स ये त्रिपुरा राज्य के मुख्यमंत्री हैं। और फ्रेंड्स त्रिपुरा की राजधानी है अगरतला, ये भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, पंजाब के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? सही आंसर इसका option D captain Amarinder Singh. Captain Amarinder Singh Punjab के मुख्यमंत्री हैं। और फ्रेंड्स आपको ये पता होना चाहिए कि पंजाब की राजधानी भी चंडीगढ़ है, यहाँ पर लिख देता हूँ पंजाब की राजधानी भी चंडीगढ़ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कर्नाटक के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? सही आंसर है इसका option C B S Yediyurappa. B S Yediyurappa जो हैं ये कर्नाटक के मुख्यमंत्री का नाम है। और फ्रेंड्स आपको पता होना चाहिए कर्नाटक की राजधानी है बेंगलुरु, यहाँ पर लिख देता हूँ कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, बिहार के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? सही आंसर है ऑप्शन बी नीतीश कुमार। नीतीश कुमार जो है फ्रेंड्स ये बिहार के मुख्यमंत्री हैं, ये आपके exam के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और फ्रेंड्स अगर हम बात करें बिहार के राजधानी की, बिहार की राजधानी है फ्रेंड्स पटना। और मैप में बिहार कहाँ पे पड़ता है वो आपके सामने स्क्रीन पे शो हो रहा है। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है वीडियो को लाइक जरूर करिएगा फ्रेंड्स, कम से कम अपने 10 फ्रेंड के साथ शेयर भी जरूर करिएगा। और फ्रेंड्स मैं आपको बिल्कुल नॉन स्टॉप पढ़ाता हूँ ताकि फ्रेंड्स आपका एक सेकंड भी वेस्ट ना हो। और मैं आपको बता दूँ फ्रेंड्स जल्दी हमारी gk की बुक लॉन्च होने वाली है। gk की बुक का नाम होगा Ravi study I Q GK, Ravi study I Q G K friends ये हमारी gk की बुक है, जल्दी आपको अमेजोन फ्लिपकार्ट पे मिल जाएगा, ठीक है। आप बुक ले सकते हो अगर आप किसी भी exam की तैयारी कर रहे हो तो। नेक्स्ट क्वेश्चन, नई दिल्ली के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? सबसे पहले फ्रेंड्स आपको पता होना चाहिए नई दिल्ली जो है भारत की राजधानी है और एक केंद्र शासित प्रदेश है। और नई दिल्ली के जो मुख्यमंत्री हैं फ्रेंड्स उनका नाम है ऑप्शन सी अरविंद केजरीवाल। अरविंद केजरीवाल जो है फ्रेंड्स ये नई दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। पुडुचेरी जो कि फ्रेंड्स केंद्र शासित प्रदेश है के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? सही आंसर इसका option D V Narayanasamy. V Narayanasamy जो है फ्रेंड्स ये पुडुचेरी के मुख्यमंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, गोवा के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? सही आंसर इसका ऑप्शन ए प्रमोद सावंत। प्रमोद सावंत गोवा के मुख्यमंत्री का नाम है और आपको ये पता होना चाहिए गोवा की जो राजधानी है फ्रेंड्स वो है पणजी, ये भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। झारखंड के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? सही आंसर है इसका option B Hemant Soren. Hemant Soren friends Jharkhand के मुख्यमंत्री का नाम है। और फ्रेंड्स आपको ये पता होना चाहिए झारखंड की राजधानी है रांची। नेक्स्ट क्वेश्चन, केरल के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? सही आंसर है इसका option C Pinarayi Vijayan. Pinarayi Vijayan जो है फ्रेंड्स ये केरल के मुख्यमंत्री का नाम है। और फ्रेंड्स आपको पता होना चाहिए केरल की जो राजधानी है वो है तिरुवनंतपुरम, ये भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, महाराष्ट्र की मुख्यमंत्री का क्या नाम है? सही आंसर है ऑप्शन सी उद्धव ठाकरे। उद्धव ठाकरे जो हैं ये महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री का नाम है। और फ्रेंड जो महाराष्ट्र राज्य है इसकी राजधानी है मुंबई। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। मेघालय के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? सही आंसर है option C Conrad Sangma. Conrad Sangma जो है ये मेघालय के मुख्यमंत्री हैं। और फ्रेंड्स मेघालय की राजधानी है शिलोंग। और मेघालय फ्रेंड्स मैप में कहाँ पर पड़ता है आपकी स्क्रीन पे शो हो रहा है। फ्रेंड्स जितने भी ये पूर्वी राज्य हैं भारत के, इसमें स्टूडेंट्स को काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजन रहती है, ठीक है, क्योंकि बहुत छोटे छोटे राज्य होते हैं। तो फ्रेंड्स जो मैं आपको मैप में सामने शो कर रहा हूँ इसको आप ध्यान से समझिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नागालैंड के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? सही आंसर है इसका option B Neiphiu Rio. Neiphiu Rio जो है फ्रेंड्स ये नेफ्यू रियो जो है फ्रेंड्स ये नागालैंड के मुख्यमंत्री का नाम है। और नागालैंड की अगर हम राजधानी की बात करें फ्रेंड्स वो है कोहिमा, ये भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? सही आंसर है इसका ऑप्शन डी अशोक गहलोत। अशोक गहलोत राजस्थान के मुख्यमंत्री का नाम है, ये आपने याद रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राजस्थान की राजधानी की बात करें फ्रेंड्स वो है जयपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, सिक्किम के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? सही आंसर है इसका option C Prem Singh Tamang. Prem Singh Tamang Tamang Sikkim के मुख्यमंत्री का नाम है। और फ्रेंड्स यहाँ पे बात हुई है सिक्किम की, सिक्किम की राजधानी है गंगटोक, ये भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, तेलंगाना के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? सही आंसर इसका option A K Chandrashekar Rao. K Chandrashekar Rao जो है फ्रेंड्स, ये तेलंगाना के मुख्यमंत्री का नाम है। और फ्रेंड्स यहाँ पे बात हुई है तेलंगाना राज्य की। तेलंगाना की राजधानी है फ्रेंड्स हैदराबाद। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। तमिलनाडु के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? सही आंसर इसका option A K Palaniswami. K Palaniswami जो है ये तमिलनाडु के मुख्यमंत्री का नाम है। और फ्रेंड्स अगर हम बात करें तमिलनाडु राज्य की राजधानी की तो फ्रेंड्स वो है चेन्नई। ये भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? सही आंसर है option C Yogi Adityanath. Yogi Adityanath Uttar Pradesh राज्य के मुख्यमंत्री का नाम है। और फ्रेंड्स उत्तर प्रदेश की राजधानी है लखनऊ। ये भी आपने याद रखना है। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। फ्रेंड्स इस वीडियो का जो फ्रेंड्स हमने लाइक का टारगेट रखा है वो पचास हज़ार लाइक का टारगेट रखा है। तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक जरूर करिए और इस टारगेट को फ्रेंड्स अचीव करने में मेरी मदद करिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? सही आंसर इसका ऑप्शन डी ममता बनर्जी। ममता बनर्जी पश्चिम बंगाल राज्य के मुख्यमंत्री हैं। और फ्रेंड्स आपको ये पता होना चाहिए कि जो पश्चिम बंगाल राज्य है इसकी राजधानी है कोलकाता। नेक्स्ट क्वेश्चन, गुजरात के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? सही आंसर इसका ऑप्शन ए विजय रूपानी। विजय रूपानी जो है फ्रेंड्स ये गुजरात के मुख्यमंत्री हैं, ये आपने याद रखना है। और फ्रेंड्स अगर हम बात करें गुजरात की राजधानी की, राजधानी है गांधीनगर। और फ्रेंड्स गुजरात मैप में कहाँ पर है वो भी आपके सामने मैंने शो कर दिया है। फ्रेंड्स ये मैंने आपको जितने भी राज्य थे भारत के 28, उनके बारे में मैंने आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दे दिया। और फ्रेंड्स मैंने आपको मैप से भी समझाया है कि कौन सा राज्य मैप में कहाँ पर है। फ्रेंड देखो अब है भारत के, भारत का एक ना नया केंद्र शासित प्रदेश बना है। पहले आपको पता होना चाहिए कि जम्मू कश्मीर जो था ना ये राज्य हुआ करता था, ठीक है। लेकिन यहाँ से क्या हुआ कि जो अनुच्छेद 370 था उसे ख़त्म कर दिया गया, ठीक है। तो मैं आपको समझाता हूँ कि पहले भारत में थे उनतीस राज्य, उनतीस राज्य में से फ्रेंड्स एक राज्य जो है वो कम कर दिया गया, कौन सा? जम्मू कश्मीर। जब जम्मू कश्मीर राज्य को कम किया गया तो इसके बाद क्या हुआ फ्रेंड्स, इस एक राज्य को दो केंद्र शासित प्रदेश में बदल दिया गया। यानी कि पहले थे फ्रेंड्स सात केंद्र शासित प्रदेश, उसके बाद जब दो केंद्र शासित प्रदेश और बन गए फिर हो गए फ्रेंड्स नौ। फिर नौ के बाद क्या हुआ कि अभी जो एक केंद्र शासित प्रदेश और भी है दमन दीव, और फ्रेंड्स जो दादरा नगर हवेली है, ये दो केंद्र शासित प्रदेश को जोड़ के फ्रेंड्स एक कर दिया गया है। इसलिए फ्रेंड्स आज की डेट में जो केंद्र शासित प्रदेश हो गए हैं फ्रेंड्स भारत में फिर से आठ हो गए हैं, ठीक है, ये याद रखना है आपने। पहले सात थे, फिर नौ हुए, अब आठ हो गए हैं। यानी कि आज की डेट में भारत में उनतीस राज्य हैं और आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं। और फ्रेंड्स यहाँ पे बात हुई है लद्दाख की, ठीक है। जम्मू कश्मीर को दो केंद्र शासित प्रदेश में बदला गया, एक बदला गया लद्दाख में, ठीक है, और दूसरा बदला गया जम्मू कश्मीर में। तो लद्दाख के बारे में जानते हैं, लद्दाख के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं राधा कृष्ण माथुर, और लद्दाख की जो फ्रेंड्स राजधानी है वो है लेह और कारगिल। उसके बाद फ्रेंड्स एक केंद्र शासित प्रदेश है हमारा लक्षद्वीप, इसकी राजधानी है कावारती।
उसके बाद फ्रेंड्स है हमारा जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर की राजधानी है जम्मू और श्रीनगर। और उपराज्यपाल की बात करें मनोज सिन्हा। और फ्रेंड्स आपको ये पता होना चाहिए कि लक्षद्वीप जो है इसके प्रशासक का नाम मैं आपको बता देता हूँ। इनके प्रशासक का नाम है दिनेश्वर शर्मा। दिनेश्वर शर्मा। फ्रेंड्स ये मैंने आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दे दी भारत के जितने भी राज्य थे और केंद्र शासित प्रदेश थे। फ्रेंड्स वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। फ्रेंड्स पचास हज़ार हमारी इस वीडियो का लाइक का टारगेट है तो लाइक जरूर करिएगा। और फ्रेंड्स कम से कम अपने सभी फ्रेंड के साथ शेयर भी जरूर करिएगा अपने सभी स्टडी ग्रुप में। और मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मैंने आपके लिए जो हमारा current अफेयर का चैनल है जिसका नाम है current affairs by Ravi study I Q G K, जिससे फ्रेंड्स डेली वीडियो आती है सुबह चार बजे और डिटेल वाला पीडीएफ दिया जाता है। तो फ्रेंड्स उसको भी आप ज्वाइन कर लीजिए, current affairs by Ravi study I Q G K. और फ्रेंड्स मैं आपको एक और इन्फॉर्मेशन देता हूँ कि हमारा एक और चैनल आ गया हुआ है जिसका नाम है best exam. Best exam, इसे भी सब्सक्राइब कर लीजिए, लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम है Ravi study I Q G K, Ravi study I Q G K. और फ्रेंड्स हमारा वेबसाइट भी है, जो भी हम पढ़ाते हैं यहाँ पे उसको हम अपने वेबसाइट पे पब्लिश कर देते हैं, जिसका नाम है W W W dot Ravi study I Q G K dot com, Ravi study I Q G K dot com. और फ्रेंड्स लास्ट में आपको ये बता देता हूँ कि जल्दी हमारी बुक लॉन्च होने वाली है, ठीक है। हमारी बुक लॉन्च होने वाली है gk की। अगर आप किसी भी exam की फ्रेंड्स तैयारी कर रहे हो ना, चाहे आपके फैमिली में या आपके फ्रेंड सर्कल में कोई भी स्टूडेंट आप किसी भी exam की तैयारी कर रहा है, तो फ्रेंड्स हमारी बुक जो होगी मार्केट में सबसे बेस्ट बुक होगी gk की, क्योंकि फ्रेंड्स इसमें हमने एक एक क्वेश्चन सेलेक्टेड लिए हैं। तो जल्दी लॉन्च होने वाली है, आप फ्लिपकार्ट, अमेजॉन या हमें फ़ोन करके बुक मंगवा सकते हो। बुक का नाम होगा ravi study I Q G K। तो फ्रेंड्स अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.